एक बच्चे ने कल मेरे यूट्यूब चैनल पर कमेंट किया, सभी को एक बार पढ़ लिया हूँ, रिवीजन कैसे करूँ समझ नहीं आ रहा है। मुझे लगा कि ये परेशानी सिर्फ इस बच्चे की नहीं है, बल्कि लगभग सभी बच्चों की है कि रिवीजन कैसे करें, पढ़ा हुआ याद नहीं रहता। तो आज इसी संबंध में हम लोग चर्चा करेंगे और जानेंगे कि कैसा तैयारी आपको करना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए कि हमेशा आपको चीज़ें याद रहें और रिवाइज करें भी तो किस तरीके से करें। मैं भी जब चार्टर्ड अकाउंटेंसी का कोर्स कर रहा था तो अपने गुरु से मैंने इस बात को पूछा कि सर, मैं जो भी चीज़ पढ़ता हूँ भूल जाता हूँ, पढ़ता तो बहुत हूँ, याद नहीं रह पाता। अब ये सवाल स्वाभाविक है, हर बच्चे उनके पास आके करते होंगे, तो उनको एक्सपेरिमेंट करके दिखाने के लिए वो एक पतली सी धागा रखे रहते थे और एक मोटा रस्सी रखे रहते थे। बोले योगेंद्र ये <clears throat> धागा को पकड़ और उसको तोड़ के दे तो मेरे को। बोला ठीक है, उसको पकड़े और ऐसे तोड़ दिए, टूट गया। बोला हाँ सर। अच्छा एक रस्सी को भी, इस रस्सी को भी तोड़ के दे एक बार। बोला ठीक है, उस रस्सी को पकड़ के तोड़ने की कोशिश किया, नहीं टूटा सर, नहीं टूट रहा है, काट लो क्या, नहीं हाथ ही से तोड़ सर, नहीं टूट रहा है। तो बोले बस तेरी परेशानी का समाधान यही है। तो जब आप एक बार किसी चीज को पढ़ते हैं तो वो उस पतले धागे जैसे कमजोर होता है, और जब आप बार बार उसी चीज को पढ़ते हैं तो वो मोटे धागे जैसा या मोटे रस्सी जैसा मजबूत हो जाता है। ठीक इसी प्रकार जब आप एक बार पढ़ेंगे तो वो पतले धागे जैसे रहेगा और बार बार पढ़ाई का आप धागा जोड़ते जाएंगे, रिवीजन का धागा जोड़ते जाएंगे, उस रस्सी में एक धागा जुड़ता जाएगा और वो और मजबूत होता जाएगा। तो रिवीजन क्यों महत्वपूर्ण है इस पर हम चर्चा करेंगे और साथ ही साथ साथ ही साथ कैसे रिवीजन करें उस पर भी बात करेंगे। स्वागत है आपका Yogendra Sahu Online Classes में और आज के इस वीडियो का हम शुरुआत करते हैं।
नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले Yogendra sir CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएं। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
चलिए पहला पॉइंट यहाँ पे ध्यान देंगे क्या है, रिवीजन के लिए एक समय निर्धारित करें, set a dedicated time for revision. Jim Rohn ji कहते हैं discipline is the bridge between goals and accomplishment. आपको डिसिप्लिन मेंटेन करना पड़ेगा, रिवीजन के लिए एक अलग समय निकालना पड़ेगा। हमारी आदत क्या होती है, हमेशा हम नए नए चीज़ों को पढ़ने की कोशिश करते हैं, नए चीज़ों को पढ़ने की कोशिश करेंगे और पुराना चीज़ हमको लगता है कि यार इसको मैं पढ़ूंगा तो मेरा टाइम वेस्ट है, मेरे पास दो ही तीन घंटे मिल रहे हैं उसमें भी मैं रिवीजन करूँ तो नया कैसे पढ़ूँ।
तो सबसे पहली बात आपको क्या करनी है, आपको एक समय निर्धारित करना है और बेस्ट टाइम हो सकता है सुबह। बेस्ट टाइम जो होता है वो है सुबह। अब ये देखो रिवीजन वाली बात बता रहा हूँ, चाहे आप ये हॉस्टल वार्डन एग्जाम दिला रहे हो या कोई भी एग्जाम दिला रहे हो, ये रिवीजन का वीडियो आपके हर एग्जाम के लिए काम आएगा, पूरे जीवन भर काम आएगा। बेस्ट टाइम होता है सुबह, क्योंकि उस समय हमारा दिमाग फ्रेश होता है, हम जल्दी से जल्दी पुरानी चीज़ों को रिफ्रेश कर सकते हैं, रिकवर कर सकते हैं, रिकॉल कर सकते हैं। ठीक, तो एक टाइम आपको निर्धारित करना पड़ेगा। ये मन है ही चंचल, इसको हर चीज़ नया चाहिए। आप एक ही वीडियो को बार बार नहीं देख सकते, एक ही मूवी को बार बार नहीं देख सकते, एक ही मित्र से बात नहीं कर सकते। आपको हर बार नया मूवी चाहिए, नया मित्र चाहिए, नए लोग चाहिए, हर चीज़ नया। तो बच्चे पढ़ाई में भी नयापन ढूंढते कि नया नया टॉपिक को पढ़ लेंगे, पुराना नहीं पढ़ते हैं। तो ये गलती नहीं करना है आपको। सबसे पहले तो दिन का एक हिस्सा आपको रख देना है, किसके लिए? रिवीजन के लिए। अरे सर ये लास्ट टाइम में हम लोग रिवीजन करें या कभी भी रिवीजन करें तो नया कब पढ़ेंगे? भैया इसमें नया पढ़ने में टाइम वेस्ट नहीं होता, रिवीजन करने में टाइम वेस्ट नहीं होता। ध्यान रखना, अगर आप रिवाइज नहीं करेंगे तो आगे चल के पूरा कंटेंट भूल जाएंगे, पूरा का पूरा कंटेंट भूल जाएंगे और आपको डबल मेहनत करना पड़ेगा। इसलिए रिवीजन करने से टाइम वेस्ट नहीं होता, टाइम बचता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, छोटे टॉपिक से शुरुआत करें। Start with smaller topic. The journey of a thousand miles begin with one step. कई मीलों का सफर एक कदम से शुरुआत होता है, एक कदम से। अब हमको क्या लगता है कि कोई रिवीजन करने उठाए तो सबसे बड़ा टॉपिक पहले उठाते, नहीं, ये गलती नहीं करना है, ये गलती नहीं करना है। क्योंकि होता क्या है, अब जब रिवीजन करने जाते हैं पूरा एक सब्जेक्ट उठा लिए, पूरा हिस्ट्री पकड़ लिए, छत्तीसगढ़ का पूरा टॉपिक पकड़ लिए, अब और सोचे कि नहीं भाई इसको मैं दो तीन घंटे में रिवाइज कर देता हूँ, और नहीं होता है तो फिर आप हार मान के बैठ जाते हो। सबसे छोटा टॉपिक सबसे पहले पकड़ें, उसमें कंप्लीशन का भाव आता है, संपूर्णता का आभास होता है आपको कि हाँ मैं एक टॉपिक खत्म करके निपटा दिया हूँ, अलग कर दिया हूँ, अब एक काम करता हूँ, अब नया टॉपिक चालू करता हूँ, उससे उत्साह बने रहता है। तो आप ध्यान रखें, स्मॉलर टॉपिक, छोटे जो टॉपिक होंगे उनको पहले आप पकड़ेंगे बजाय बड़े टॉपिक्स के। एक्टिव रिवीजन तकनीक अपनाएं, use active revision technique. Tell me and I forget, teach me and I remember, involve me and I learn. Benjamin Franklin ने यह बात बोली है और इसका अर्थ मैं आपको बताता हूं। देखिए <clears throat> हम किस तरीके से पढ़ते हैं, मन में पढ़ते हैं, बस ये किताब है, बस मन में पढ़े जा रहे हैं। और होता यह है केवल आप मन को इन्वॉल्व करेंगे, केवल दिमाग को इन्वॉल्व करेंगे, केवल आंखों को इन्वॉल्व करेंगे, एक ही सेंस इन्वॉल्व करेंगे, ये मन भटकता है, दिमाग भटकता है। आप पाँच मिनट पढ़ेंगे नहीं कि आपका दिमाग कहीं और होगा, किसी और दुनिया में होगा, किसी और ख्याल को लेकर बैठेगा। तो कभी कभार बाकी सेंसेस को भी इन्वॉल्व करना जरूरी हो जाता है। बोल के पढ़ना बहुत लाभदायक होता है। बोलोगे सही तो बच्चे जैसा पढ़ा रहे हो, लेकिन नहीं, मैं बता रहा हूं, मैं हमेशा इस बात को बोलता हूं, the best way to learn is to teach.
<coughs> मैं अगर खुद किसी चीज़ को पढ़े हुआ रहूँगा भूल जाऊंगा, लेकिन मैं जिस टॉपिक को पढ़ा देता हूँ बच्चों को फिर मैं कभी नहीं बोलता, क्योंकि उसमें मेरा इन्वॉल्वमेंट हंड्रेड परसेंट होता है। तो रिवीजन करने का एक बेस्ट तरीका ये होता है कि आप तेज़ी से बोल बोल कर पढ़ें, रिकॉल करें। और मैं जो पर्सनली स्ट्रेटजी अपनाता हूँ, अपनी आवाज़ को खुद रिकॉर्ड कर लेता हूँ। अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करने का फ़ायदा ये है कि जब आप पढ़ रहे होते हैं तो आंखों से देख रहे होते हैं, रिकॉर्ड करते टाइम बोलेंगे भी और उसको सुनेंगे भी, तीन सेंस आपस में सिंक्रोनाइज होती है, तो ये लंबे समय तक याद रहती है। और बाद में उसी ऑडियो रिकॉर्डिंग को आप सुन सकते हो, आपको अपनी आवाज़ सबसे प्यारी लगेगी, अपना वीडियो सबसे प्यारा लगता है, अपना चेहरा सबसे प्यारा लगता है। तो आप रिवीजन के लिए ये मेथड जरूर अपनाएं। सारे सेंसेस को इन्वॉल्व करें, सारे सेंसेस को इन्वॉल्व करें। मॉक टेस्ट और क्विज हल करें। इसका क्या महत्व देखो, practice makes perfect but it's practice with intention that makes progress. अब मान के चलिए मैं आपसे पूछूं कि पिछले सोमवार आपने कौन सा ड्रेस पहना, अब बोलो सर ऐसे तो याद नहीं एग्जैक्ट सोमवार को क्या पहने थे। बोला ठीक है कोई बात नहीं। एक हफ्ते बाद फिर पूछूं कि पिछले सोमवार को क्या ड्रेस पहने, सर याद तो नहीं आ रहा, ब्लैक शर्ट था या ब्राउन था, ऐसा कुछ था। एक हफ्ते बाद फिर से पूछूं कि पिछले सोमवार को आपने क्या पहना, अब आपको ध्यान रहेगा। क्यों? क्योंकि जिस दिन सोमवार रहेगा और उस दिन आप कपड़े पहन रहे होंगे तब आपको मेरी बातें याद आ जाएंगी, मेरे सवाल याद आ जाएंगे कि सर हर बार पूछते कि सोमवार को क्या पहने। इस बार आप उस पर अटेंशन देंगे। Attention is directly proportional to retention. जितना आप ध्यानपूर्वक सुनेंगे उतना तेजी से वो दिमाग में ग्रहण होगा, लंबे समय तक याद रहेगा। ठीक है, तो वैसे ही अगर आप मॉक टेस्ट दिलाते हैं, कोई भी टेस्ट सीरीज दिलाते हैं, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, तो वो क्वेश्चन और उसका आंसर अगर आपको मिलता है, चाहे गलत करें चाहे सही करें, वो लंबे समय तक याद रहता है। और अगर आप एक बार मॉक टेस्ट दिलाए उसके बाद फिर से उस कंटेंट को उस रिवाइज करते हैं, उस टॉपिक को रिवाइज करते हैं, तो होता यह है कि वो पर्टिकुलर सेगमेंट में दिमाग अटेंटिव हो जाता है कि नहीं नहीं ये वाला क्वेश्चन टेस्ट सीरीज में पूछा था। और <clears throat> केवल लाभ या अटेंशन उस पर्टिकुलर पॉइंट के लिए नहीं रहता, उस पूरे टॉपिक के लिए हो जाता है, उस पूरे टॉपिक के लिए हो जाता है। हमारा अटेंशन आ जाता है वहां पे और पूरे टॉपिक पर हम ध्यान देते हैं। तो मॉक टेस्ट दिलाने का महत्व बहुत ज़्यादा है। या आप किसी भी टॉपर से पूछ लेना, यूपीएससी टॉपर, CGPSC टॉपर, किसी का भी इंटरव्यू दो, देखो रिवीजन और मॉक टेस्ट पे बहुत बल देते हैं। क्लियर? टेस्ट सीरीज आप ले सकते हैं, टेस्ट सीरीज, मॉक टेस्ट, ये जितने भी बच्चे दिलाए हुए हैं उनके बहुत बेनिफिट मिले होंगे। तो ये टेस्ट सीरीज, इस पर मैं ज़्यादा चर्चा नहीं करूंगा, आप ये टेस्ट सीरीज डिस्प्ले में देख सकते हो, पॉज करके आराम से देख लीजिएगा। और खरीदने के लिए ये नंबर दिया गया है eight double seven zero one two three six eight seven, इस पर कॉल करके हॉस्टल वार्डन से रिलेटेड जितने भी टेस्ट सीरीज हैं आप परचेस कर सकते हैं, आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी। और या तो आप direct Yogendra Sahu classes app download करें और वहां से आप कोर्स परचेस कर सकते हो, टेस्ट सीरीज भी परचेस कर सकते हो। हॉस्टल वार्डन में अंतिम कुछ चुनिंदा दिन बचे हुए हैं, उनमें भी आप अपनी तैयारी बेहतर तरीके से कर सकते हो, सेलेक्टेड टॉपिक्स पढ़ सकते हो, वीडियोस तो सारे अवेलेबल रहेंगे सारे सब्जेक्ट्स के, बट अपने हिसाब से कुछ सब्जेक्ट चुन सकते हो। अभी इस फीस में और डिस्काउंट कर दिया गया है, चाहे तो आप ले सकते हैं।
रिवीजन को समय समय पर दोहराएं। अब रिवीजन का सही तकनीक और सही अर्थ मैं आपको बताता हूँ। रिवीजन ऐसे नहीं कि आप एक बार पढ़े एक महीने बाद उसको रिवाइज कर रहे हो, नहीं, गलत। मैं जब पढ़ता था और उस अपनी स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ मैं कैसे रिवाइज करता था। आज जो पढ़ा अगले दिन नया पढ़ने से पहले उसको पहले दिन में ही रिवीजन कर लिए, एक दिन के अंतर में, फिर उसको अगले दिन रिवीजन किए, फिर उसको तीसरे दिन रिवीजन किए, फिर दो दिन के गैप में पांचवें दिन रिवीजन किए, फिर एक हफ्ते में रिवीजन किए, एक एक वीक में, फिर एक महीने में। और ध्यान रखना, इतने बार रिवाइज करने के बाद वो चीज़ इतनी कंठस्थ हो जाए रहती है कि फिर आप उसको छः महीने साल भर बाद भी देखोगे तो याद रहता है। लेकिन मुझे मालूम है आप ऐसे भी नहीं करते होंगे। अब आप बोलोगे कि सर हम अगर ऐसे डेली रिवाइज करेंगे तो भैया बाकी टाइम कब बचेगा? अरे नहीं, अगर सोचो आप मैथ्स के एक चैप्टर को बनाने में एक घंटा लेते हो साठ मिनट, अब दूसरे दिन भी उसको रिवाइज करने में साठ मिनट लोगे तो भैया या तो आपने ठीक से पहले दिन नहीं बनाया था या रिवाइज ठीक से नहीं कर रहे हो। पहले दिन आप साठ लिए हो, दूसरे दिन साठ मिनट लगेगा ही नहीं, जस्ट उसका आधा हो जाएगा क्योंकि कल ही आपने पढ़ा हुआ है। अगले दिन उसी सेम क्वेश्चन को बनाओगे थर्टी मिनट लगेगा, फिर अगले दिन रिपीट करोगे पंद्रह मिनट लगेगा, फिर दो दिन बाद रिपीट करोगे पाँच मिनट। फिर एक टाइम में ऐसा आता है कि क्वेश्चन और आंसर दोनों रटा जा रहे थे, लेकिन मुझे मालूम है आप इसको फॉलो करोगे ही नहीं। आप मैथ्स के सारे चैप्टर्स तो कर लेते हो, दो महीने बाद फिर भूल जाते हो, फिर मेहनत करते हो, क्या मतलब। और जितने भी स्टूडेंट जो तीन चार साल पाँच साल से तैयारी कर रहे हैं ना, वो ये गलती को रियलाइज करेंगे कि रिवीजन सही टाइम में नहीं करते, वो बहुत समय समय पर करते हैं। इसलिए पढ़ा हुआ सब कुछ है लेकिन रिवाइज नहीं है, याद नहीं है, क्या मतलब ऐसी पढ़ाई का। तो रिवीजन समय समय पे करना है। Repetition is the mother of all learning. आपको छोटे छोटे शब्दों का मतलब मालूम है, प्ले का मतलब मालूम होगा खेलना। क्यों मालूम है? क्योंकि इतने बार आप सुन चुके हो, ये हिंदी मीडियम का बच्चा होगा ना वो भी बता देगा प्ले मतलब होता है खेलना, लेकिन कोई और दूसरा शब्द दूं मैं नहीं बता पाओगे। क्यों? क्योंकि आप एक ही दो बार सुने रहोगे। तो जिस चीज को हम रिपीट करते हैं वो परमानेंट याद हो जाती है। क्लियर? शॉर्ट नोट्स और फ्लैश कार्ड का उपयोग करें। अभी देखो एग्जाम में कम टाइम है तो इस पर बात नहीं करूंगा मैं। शॉर्ट नोट्स आपको यूज करना है। मैं कल भी पंद्रह दिन की स्ट्रेटेजी में ये बात को आपको बताया था कि किताब है, इसमें जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट लगते हैं उसको गोला मार लिया करो, भले किताब खराब दिखे। कई लोग एकदम सहेज के रखते हैं, क्या करोगे सहेज के रखने का ना, आप अलग से शॉर्ट नोट्स बना रहे हो और एकदम एग्जाम टाइम नजदीक है तो भी लिख लिख के शॉर्ट नोट बना रहे हो, वो भी बेवकूफ़ी है। तो किताब को पकड़ो, गोला मारो जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लगते हो, और लास्ट टाइम में केवल सरसरी निगाहों से देखो। क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूं उस बच्चे का सिलेक्शन नहीं होता है जो सब चीज़ को पढ़ा हुआ है, उस बच्चे का सिलेक्शन होता है जो बच्चा सब चीज़ समेटा हुआ है।
आप पढ़ तो लिए हो लेकिन सारे कंटेंट बिखरे हुए हैं, एक बार समेट के आपको रखना पड़ेगा। और ऐसा समेटना है कि आपको आज एग्जाम दिलाने बोल दिया जाए तो आप आज एग्जाम दिला दो, आपके मार्क्स में कोई डिफरेंस नहीं आए, चाहे रिवाइज करें नहीं करें। उस तरीके से आपको रिविजन करते हुए आगे बढ़ना है, ठीक। तो शॉर्ट नोट्स का बहुत महत्व है। शॉर्ट नोट्स कुछ इस प्रकार से रहने चाहिए कि आप देखें और पूरी कहानी फ्लैशबैक में चलने लग जाए, पूरी कहानी फ्लैशबैक में चलने लग जाए, एकदम शॉर्ट नोट्स। हम पार्लियामेंट की बात करते हैं, संसद की बात करते हैं, ये पार्लियामेंट लिख दिए, आर्टिकल 79 लिख दिए, राज्यसभा 80 लिख दिए, लोकसभा 81 लिख दिए, प्रेसिडेंट 52 लिख दिए। ऐसे शॉर्ट फॉर्म में, शॉर्ट फॉर्म में सारी चीजें लिख दो कि पार्लियामेंट के, संसद के तीन अंग हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति, ये तीन अंग है। एकदम शॉर्ट में, कोने काने में। यहीं पे ही कुछ एज लिख दिया, राज्यसभा के मेंबर्स के कितने साल होते हैं, मिनिमम तीस साल रिक्वायर्ड चाहिए, लोकसभा के पच्चीस साल होने चाहिए, राष्ट्रपति के लिए पैंतीस साल होने चाहिए। ये लो, ऐसे शॉर्ट फॉर्म में लिख दो जो आपको समझ आए, दूसरे का आए ना आए, आपको समझ आना चाहिए। क्लियर? ये यूट्यूब में जो मैं फ्री क्लासेस चला रहा हूँ, इसका आप हेल्प ले सकते हो क्विक रिवीजन के लिए। टू एक्स स्पीड में देखें और रिवीजन करें। Hostel warden theory plus MCQ का बाल मनोविज्ञान के लिए डला हुआ है। लास्ट में बाल मनोविज्ञान प्लस खेल एवं शिक्षा हजार एमसीक्यू सीरीज चल रहा है। करंट अफेयर्स सभी जितने भी हॉस्टल वाले बच्चे होंगे, करंट अफेयर से रिलेटेड मैं वीडियोज डाल रहा हूँ, उसको देख लेना, काफ़ी रहेगा। और दूसरा कोई मैगजीन किताब देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये Brahmastra crash course, thirty days crash course, last time revision के लिए फ्री है सारी चीज़ें, ऐसा नहीं कि पेड का ही प्रमोशन कर रहे हैं, ये सारे यूट्यूब पर फ्री अवेलेबल हैं। समूह में रिवीजन करें। Alone we can do so little, together we can do so much. देखो, अगर आपकी संगति अच्छी है, आपके ग्रुप में ऐसे लोग जुड़े हुए हैं जो इंटरेस्टेड हैं, डिसिप्लिन है, पढ़ने वाले हैं, तो आप उनको बैठाया करो और उनके सामने एक टॉपिक आप तैयार करके बताएं, दूसरा टॉपिक वो तैयार करके बताएं। जब आप बोलोगे तो आपका ध्यान हंड्रेड परसेंट रहेगा ही रहेगा। सामने वाला बोलेगा, जब आप सुनेंगे तो भी एटी नाइन्टी परसेंट ध्यान रहेगा, क्योंकि वो जब बताएगा तो आप उसकी गलती ढूंढने की कोशिश करोगे, हाँ ये सही बोल रहा है, ये गलत बोल रहा है, सही बोल रहा है, गलत बोल रहा है। ये बहुत लाभदायक रहता है। और बोले सर नहीं मैं तो अकेले पढ़ता हूँ, तो अकेले पढ़ते हो तो बोल बोल के अपने सामने ही प्रैक्टिस किया करो, याद किया करो लाइन से कहानी। हाँ ये अकबर, अकबर का बाबा, अकबर के पापा हुमायूं, ठीक है, अकबर के बेटा जहांगीर, अकबर के दरबार में नौ रत्न थे, कौन कौन नौ रत्न थे, A T M square, B F square, ये हम पढ़ते हैं। ऐसे अबुल फजल, ऐसे अब्दुल रहीम खान खाना, तानसेन टोडरमल, तानसेन की किताब ये, मानसिंह की किताब ये, मानसिंह ने ये किया। ऐसे लाइन से कहानी पूरा आप रिलेट करके याद कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो। अगर ग्रुप नहीं है तो अपने खुद से आईने के सामने। लास्ट टॉपिक पर आने से पहले मैं एक और बात आपको बताऊंगा। अगर इस एग्जाम टाइम आपका बहुत ही ज़्यादा नज़दीक है तो आप सबसे पहले बैठें और बिलीव करें, पढ़ने से पहले बिलीव करें कि मैं जो भी पढ़ूंगा मुझे याद रहेगा, है ना। इस बार एक बात को दिमाग में रखना, मैं जो भी पढ़ूंगा मैं जो भी पढ़ूंगा मुझे याद रहेगा। इस अफर्मेशन के साथ पढ़ने बैठना है। और यकीन मानिए आप अपने मन को जैसा बोलेंगे वो ऐसा मान लेगा। बुद्ध, गौतम बुद्ध भी बोलते हैं ना, what you believe you become. जो आप विश्वास करते हैं आप वही बन जाते हैं। आप हमेशा यही बोल रहे हैं कि नहीं मैं तो भूल जाता हूँ, भूल जाता हूँ, फिर भूल ही जाओगे, आपको याद ही नहीं आएगा। आप पढ़ने से पहले ये बोल के पढ़ना कि मुझे सारी चीज़ें याद रहेंगी, मैं पढ़ने जा रहा हूँ, और वाकई में याद रहती चीज़ें। और जब रिवीजन करोगे तो इस बात का चिंता नहीं करना है कि अरे यार ये टॉपिक कठिन है या बाद में याद आएगा कि नहीं आएगा, क्योंकि जब हम पढ़ते हैं एग्जाम टाइम में खास करके हमको यही लगता है कि एग्जाम टाइम में याद आएगा कि नहीं आएगा। अरे बिल्कुल आएगा, ये सोचना ही नहीं है। मैंने बोला इस विश्वास के साथ आपको आगे बढ़ना है। और एग्जाम टाइम में याद आता ही है क्योंकि आप उस विश्वास के साथ पढ़ रहे हो। और ये टेंशन आपको नहीं लेना, ये दिमाग का काम है, दिमाग का टेंशन है। आपको बस पढ़ना है, सरसरी निगाहों से देखना है, उस तक इंस्ट्रक्शन पहुंचाने हैं। वो ब्रेन इतना कॉम्प्लेक्स है, इतना जटिल है और इतना पावरफुल है, वो सारी चीज़ों को स्टोर करके रख लेता है, बशर्ते आप उस पर विश्वास करें। लेकिन आप वो विश्वास करते नहीं हो। समझ आ रही बात? <clears throat> अभी अंतिम टाइम में मैं आपको शिवाजी और तानाजी मालुसरे की कहानी सुनाता हूँ। तानाजी करके मूवी भी आई थी अजय देवगन की। तानाजी मालुसरे को एक किला फतह करने का आदेश मिला। शिवाजी, छत्रपति शिवाजी ने उनको बोला कि आपको एक किला फतह करना है। तानाजी मालुसरे बोला कि चलो ठीक है कर लेंगे। बजाय ये सोचे कि कितने आदमी किले के अंदर हैं, कितने सैनिक किले के अंदर हैं, वो बस घुस गए। और एक बार जो घुसे फिर अंतिम युद्ध तक, अंतिम समय तक वो सिर्फ लड़े, ये नहीं देखे कि कितने को मारा और कितने को मारना बचा है। तो मैं ये बताना चाह रहा हूं, आप एक बार जब जंग के मैदान में कूद जाते हैं तो आपको भी ये नहीं देखना है कि कितना पढ़ लिया और कितना पढ़ना बचा है, बस आपको पढ़ना है एक टाइम में। बस हाँ, एक टारगेट सेट करके रख लें कि आज मुझे करना है, फिर आप पलट पलट के देख रहे हो कितना बचा है, कितना कर लिया है, उसी में टाइम वेस्ट कर रहे हो। ऐसा नहीं, एक बार जंग के मैदान में कूदे मतलब फिर आगे बढ़ते चलना है, पलट पलट के देखने वाले कभी इतिहास नहीं रचते। समझ आई बात? सबसे लास्ट में आराम जरूरी है। ऐसा कि नहीं मरो जियो पढ़ रहे हो, जहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करना है वहाँ पे मत करो, लेकिन जहाँ पे आपको रेस्ट लेना है बिल्कुल रेस्ट दो। हेल्दी फूड लेना है आपको, स्वस्थ आहार लेना है। Take care of your body, it's the only place you have to live. क्योंकि एक दो दिन भी, तीन दिन भी तबीयत खराब रहना तो फिर आप अफोर्ड नहीं कर सकते, दो दिन तीन दिन आप कम कर लोगे। तो अभी जंक फूड अवॉइड करना, ऑयली फूड अवॉइड करना, शुद्ध शाकाहारी भोजन खाना, मस्त रहेगा आपका दिमाग। इसके अलावा और भी कोई समस्या आएगी तो बेशक मुझे आप कमेंट बॉक्स पर लिख कर बता सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। इसके अलावा कोई भी समस्या हो बेझिझक कमेंट बॉक्स में आप लिखिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में।